नोट कॉइन के अंदर एक बार फिर से यहाँ पे ब्रेकआउट आ चुका है, ठीक वैसे ही जैसे कुछ दिन पहले आया था एंड मैंने आपको अपने टेलीग्राम के ऊपर और अपनी वीडियो के अंदर बताया था। उसके बाद हम लोगों ने ऑलमोस्ट सौ परसेंट का प्रॉफिट बनाया था नोट कॉइन से। अब ये ब्रेकआउट कितना कारगर यहाँ पे रह सकता है, क्या टारगेट रह सकते हैं नोट कॉइन के, साथ ही साथ कब एंट्री बनेगी, कब एग्जिट रहेगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको आज की इस वीडियो के अंदर मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। बात करूंगा आपके क्वेश्चंस के बारे में, बात करूंगा बिटकॉइन के अपडेट के बारे में एंड कुछ ट्रेड्स के बारे में जो अभी के लिए मैं पर्सनली लेने जा रहा हूँ। तो इससे पहले आप ये बोलो कि नोट कॉइन अब ब्रेकआउट कर चुका है, अब थोड़ा लेट आप क्यों बता रहे हो, तो मैं आपको बता दूं टेलीग्राम के ऊपर मैंने आपको थोड़ा पहले ही बता दिया था जब ये ब्रेकआउट भी नहीं करा था। आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो टेलीग्राम के ऊपर पोस्ट डाल के मैंने बता दिया था कि नोट कॉइन के ऊपर भाई साहब थोड़ी सी नजर रखो। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलमोस्ट 75 डॉलर्स का मैंने पर्सनली खुद प्रॉफिट यहाँ पे बुक करा। होपफुली जिन्होंने यहाँ पे एकदम से ट्रेड लिया होगा शायद उन्होंने भी प्रॉफिट बना लिया होगा। फिलहाल के लिए बात करते हैं नोट कॉइन के बारे में, टारगेट वगैरह क्या रह सकते हैं, अब कब एंट्री यहाँ पे बनेगी। तो अभी आप देख सकते हो नोट कॉइन का वन आवर चार्ट यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, जहाँ पे एक छोटा सा डायरेक्शन आ चुका है। अब यहाँ पे इस चार्ट के अकॉर्डिंग सिंपल सा आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर एक रिटेस्ट होता है परफेक्टली तो हमें एंट्री बनती हुई दिखेगी। यहाँ पे सिंपल सा एक असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन हो रहा था, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो। अगर यहाँ पे ये असेंडिंग ट्रायंगल का ब्रेकआउट के बाद एक रिटेस्ट हमें देखने को मिलता है, that means कि zero point zero two five zero three one ये जो एक लेवल है, जो पहले रेजिस्टेंस लेवल था, यहाँ से डायरेक्शन आया था, ये लेवल अगर सपोर्ट के अंदर अब कन्वर्ट होता है, यानी कि ये जो कैंडल पार्टिकुलरली अभी बन रही है ये यहाँ पे ग्रीन बनती है, नीचे की साइड इसके अंदर विक होती है, यानी कि हम बोल सकते हैं कि अगर ये हैमर टाइप कैंडल यहाँ पे बनती है वन आवर के अंदर जो अभी यहाँ पे बन रही है, तो यहाँ पे एक और एंट्री का मौका स्पॉट के अंदर बन जाएगा नोट कॉइन के अंदर। बाकी अभी लेना थोड़ा रिस्की है because already ये काफी ज्यादा यहाँ पे पंप कर चुका है। वहीं बात करें नोट कॉइन के फोर आवर चार्ट के बारे में, तो यहाँ पे भी इसने इस लेवल को ब्रेकआउट कर दिया है and according to four hour chart यहाँ पे हमें एक एंट्री बनती हुई दिख रही है। बट अगर आपको यही एंट्री थोड़ा सेफ लेना है तो मैं यही चीज बोलूंगा कि यहाँ पे अगर रिटेस्ट सक्सेसफुल होता है, एक और बुलिश कैंडल बनती है फोर आवर या वन आवर में, उसके बाद लेने जाना ताकि आपका रिस्क कम हो जाए। बात करें टारगेट की, यहाँ से टारगेट हमारे क्या रह सकते हैं, तो पहला छोटा जो टारगेट हमें देखने को मिलेगा वो इस लेवल का देखने को मिलेगा which is zero point two nine. यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट टाइम रिजेक्शन आया था काफी बड़ा, यहाँ पे चांस बनेंगे कि एक बार फिर से प्राइस इस लेवल तक जाए, फिर हमें एक और रिजेक्शन यहाँ से देखने को मिल जाए एंड एक साइड मूवमेंट के अंदर वहां से प्राइस जा सकता है। उसके अलावा अगले टारगेट्स की बात करें तो नोट कॉइन के जो अगले टारगेट्स हैं वो zero point three five and zero point five के आसपास के हमें देखने को मिलता है, तो ये भी आप लेवल मार्क कर सकते हो 0.35 का, जो कि इसका नेक्स्ट टारगेट रह सकता है। फिर उसके बाद 0.05 जो लेवल है वो हमारा अगला टारगेट रह सकता है। ये तीन टारगेट है यहाँ पे बेसिकली नोट कॉइन के, जिनको आप स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे लेके चल सकते हो अगर आपकी नोट कॉइन के अंदर ट्रेड है या फिर आप यहाँ पे इसको स्पॉट के अंदर होल्ड करते हैं। बाकी अगर आपको टाइमली एंट्री एग्जिट सारी चीजें चाहिए, बिल्कुल फ्री में चाहिए सारे चार्ट्स वगैरह, तो आप टेलीग्राम मेरा ज्वाइन कर सकते हो जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री है, जिसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और मेरे बायो के अंदर दोनों के अंदर ही मिल जाएगा। ज्वाइन करना मत भूलना। यहाँ पे बहुत सारी ट्रेड्स वगैरह मैं शेयर करता रहता हूँ, जैसे हमने पहले भी नोट कॉइन के अंदर प्रॉफिट बनाया, फिर आज भी बनाया, उससे पहले हमने यहाँ पे बैंड डोज के अंदर बनाया।
इस टाइप की फ्री ट्रेड्स आपको मिलती हैं एंड होपफुली आप बहुत अच्छे से प्रॉफिट यहाँ पे बना रहे होगे। लेकिन नोट कॉइन को लेके फंडामेंटली इतनी कुछ चीज़ें हैं नहीं जो मैं आपके साथ शेयर करूँ, ऑलरेडी वीडियो के अंदर शेयर कर चुका हूँ। अभी सिर्फ इतनी चीज़ बोलूँगा, इनकी जो कम्युनिटी है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, जिसकी वजह से इस कॉइन की इतनी हाइप हमें देखने को मिलती है। बट लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं एक शिट कॉइन की तरह एक्ट कर सकता है, because इसका कोई फंडामेंटल यूज केस हमें क्रिप्टो इंडस्ट्री के अंदर देखने को नहीं मिलता है। That's why मैं ये बोलूँगा ये कम्युनिटी बेस्ड कॉइन है, इस चीज़ को अपने दिमाग में ज़रूर रखना। एंड अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर रहे हो तो मेक श्योर आप इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट मत करना कि अगर वो यहाँ पे लॉस में हो जाए तो आपको कोई फर्क पड़े लाइफ के ऊपर। नेक्स्ट बात करते हैं बिटकॉइन के बारे में। तो आज इंडिया के अंदर इलेक्शन रिजल्ट है, जिसकी वजह से stock market, Indian stock market जो है उसके अंदर बहुत मैनिपुलेशन टाइप देखने को मिल रही है, बहुत ज़्यादा अपसाइड भी आया कल हमने देखा, फिर आज हमें बहुत बड़ा क्रैश भी देखने को मिला। हालांकि उसका कोई इंपैक्ट बिटकॉइन के ऊपर अभी तक तो नहीं पड़ा है, बट हो सकता है आज शाम में यूएस मार्केट के अंदर हमें इंपैक्ट देखने को मिल जाए। एंड अगर यूएस मार्केट इंपैक्ट करती है हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट की वजह से, फिर हमें इनडायरेक्टली या डायरेक्टली इंपैक्ट उसका देखने को मिल जाएगा बिटकॉइन के ऊपर अभी रात में। अभी फिलहाल बिटकॉइन को फोर आवर चार्ट के अंदर अगर आप देखते हो तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करने के बाद एक रिटेस्ट लेवल के ऊपर बिटकॉइन ऑलमोस्ट आ चुका है, जहाँ पे अगर ग्रीन बुलिश कैंडल यहाँ पे बनती है तो एक और एंट्री का मौका बनेगा यहाँ पे बिटकॉइन के अंदर, जहाँ पे बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग करके हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा, अगर ध्यान रहे यहाँ पे ग्रीन बुलिश कैंडल बनेगी तो ही लॉन्ग करने जाएंगे। एंड उसके बाद जो स्टॉप लॉस हमारा रहेगा वो अराउंड अराउंड वन परसेंट का रहेगा, which is around around sixty eight thousand one hundred fifty five dollar पे हम स्टॉप लॉस रोक सकते हैं अगर बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग करेंगे। बट लॉन्ग तभी करेंगे जब हमें एक green bullish candle, hammer type candle देखने को मिलती है इस लेवल के ऊपर आने वाले चार घंटे के अंदर। ऑल्सो यहाँ पे बात करें बिटकॉइन के डेली चार्ट के बारे में, तो डेली चार्ट के अंदर फिलहाल के लिए बिटकॉइन बुलिश देखने को मिल रहा है एंड that's why मैं यहाँ पे लॉन्ग की बात कर रहा हूँ। अभी फिलहाल जो एस एम ए होता है बोलिंजर बैंड का, उसके ऊपर बिटकॉइन का प्राइस ट्रेड कर रहा है। जो लास्ट कैंडल बनी है वो भी हमें अच्छी खासी बुलिश देखने को मिली है, बायर्स काफी ऊपर तक लेके गए थे, बट उसके बाद हमने देखा कि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर भी हमें देखने को मिल गया। फिलहाल के लिए ट्रेंड जो था, एक छोटा डाउन ट्रेंड जो बन रहा था वो ब्रेक यहाँ पे हो चुका है। बस थोड़ी सी पॉजिटिव न्यूज़ चाहिए बिटकॉइन को यहाँ से ऊपर जाने के लिए, जो कि शायद हमें रात तक देखने को मिल जाए। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप लॉन्ग करो तो मेक श्योर आपका स्टॉप लॉस जो लेवल मैंने बताया वहां तक होना चाहिए। एंड अगर आपको और सेफ जाना है, डेली चार्ट के अकॉर्डिंग देख रहे हो, तो आपका stop loss sixty six thousand four hundred dollar के आसपास होना चाहिए। ऑल्सो एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, अगर आप यहाँ पे हेज करना चाहते हो तो सबसे अच्छा ट्रेड रहता है बिटकॉइन के अंदर। अगर आप लॉन्ग कर रहे हो तो एक ऑल्ट कॉइन भी ऐसा देख सकते हो जिसके अंदर शॉर्ट करा जा सकता है। एंड मेरे हिसाब से जो ए आई बेस्ड ऑल्ट कॉइन्स हैं वो थोड़े बियरिश इस समय पर देखने को मिल रहे हैं, खास तौर पे नियर प्रोटोकॉल। नियर प्रोटोकॉल को अगर आप देखोगे, ट्रेंड इसने टोटली यहाँ ब्रेकआउट कर दिया है, ब्रेकडाउन हो चुका है टोटली इस ट्रेंड का, जिसकी वजह से एक फॉल आने के चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं। रिटेस्ट भी हमें देखने को मिल चुका है इस सपोर्ट एरिया का।
अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस बनेंगे एक फॉल हमें छोटा मोटा इसके अंदर या बड़ा फॉल देखने को मिल जाए। तो अगर आप हेज करना चाहते हो, अगर आपको बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग करना है और एक शॉर्ट का ट्रेड भी लेना है, तो यहाँ पे नियर कॉइन को शॉर्ट करके उसका स्टॉप लॉस लगाया जा सकता है ऑलमोस्ट छः परसेंट का, सेवन पॉइंट सिक्स डॉलर का। एंड हमारा टारगेट यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये वाला लेवल ले सकता है सिक्स डॉलर के आसपास का, जो कि पंद्रह परसेंट का है। तो ये एक ट्रेड बन रही है शॉर्ट की नियर प्रोटोकॉल के अंदर एंड एक लॉन्ग की ट्रेड ये बिटकॉइन के अंदर बन रही है, जो हमें अभी बुलिश देखने को मिल रहा है फोर आवर चार्ट के अंदर, ठीक है। ऑल ओवर ये दो ट्रेड मैंने ले रखी है, लॉन्ग बिटकॉइन के अंदर करा हुआ है, शॉर्ट नियर प्रोटोकॉल के अंदर करा हुआ है। आप अपनी मर्जी से बाकी चीज़ें कर सकते हो। मेरी ये दो ट्रेड हैं, स्टॉप लॉस के साथ मैंने ली हैं, तो आपके साथ मैंने यहाँ पे शेयर करनी। ऑल्सो नोट कॉइन के अंदर यहाँ पे जो मेरा ट्रेड था वो मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया है। अभी फिलहाल नोट कॉइन के अंदर एक स्पॉट बाय मैं करूंगा, अगर ये रिटेस्ट सक्सेसफुल यहाँ पे करता है तो एक ग्रीन बुलिश कैंडल फॉर्मेशन यहाँ पे दे देता है। तो नेक्स्ट बात करें आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस के बारे में जो कि कल वाली वीडियो के कमेंट्स के अंदर आपने पूछे थे। तो यहाँ पे क्वेश्चन था आपका टीआरबी कॉइन को लेके। टीआरबी कॉइन को आप देख सकते हो इस समय पे इसका सपोर्ट एरिया 89.41 डॉलर का है। अगर यहाँ तक प्राइस आएगा, एक ग्रीन बुलिश कैंडल फॉर्मेशन का आएगा, तो यहाँ पे हम बाय करने जा सकते हैं, एक जंप की उम्मीद रहेगी। उसके अलावा गाला कॉइन का क्वेश्चन था जो टोटली साइडवेज हमें देखने को मिल रहा है। कल इसके अंदर जरूर एक अच्छा खासा विक हमें देखने को मिला था अपसाइड में, बट अभी तक इसने ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को डेली चार्ट के अंदर ब्रेकआउट नहीं करा है, जो कि एक थोड़ी सी नेगेटिव चीज़ है। जब तक ये ब्रेकआउट नहीं करता है तब तक एंट्री लेना गाला कॉइन के अंदर थोड़ा रिस्की यहाँ पे रहेगा। फिलहाल के लिए साइडवेज है, अगर ब्रेकआउट करे तो एंट्री लेने जा सकते हो, अदरवाइज एंट्री लेना रिस्की है, जैसे कि मैंने आपको बताया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे था मारिया कॉइन को लेके, जो कि आप देख सकते हो अपने सपोर्ट लेवल से थोड़ा दूर है। 0.0041 का इसका सपोर्ट एरिया है। यहाँ तक आएगा तो ही एक्चुअल में बाइंग बनेगी, उससे पहले बाइंग करना रिस्की है। अभी थोड़ा बियरिश हमें देखने को मिल रहा है, जिस टाइप से कुछ कैंडल्स के अंदर प्रीवियसली ये बनी है डेली चार्ट के अंदर। उसके बाद बात करें ओशन प्रोटोकॉल के बारे में, जो कि अगेन थोड़ा बेरिश देखने को मिल रहा है। जो अप ट्रेंड था वो इसके अंदर भी ब्रेकआउट यहाँ पे हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो एआई वाले कॉइन जो है, चाहे ओशन प्रोटोकॉल हो, नियर प्रोटोकॉल हो, ये थोड़े से अभी बियरिश हमें देखने को मिल रहे हैं। इनके अंदर जो अप ट्रेंड चल रहे थे, काफी टाइम से पंप आ रहा था, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे करेक्शन लेते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल ओवर आज के लिए अपडेट था। इन the last मैं यही बोलूंगा कि अगर बिटकॉइन के अंदर ये ग्रीन कैंडल यहाँ पर बुलिश बनेगी, यहाँ पर बनेगी, तो एंट्री का मौका बनेगा, बहुत अच्छी एंट्री का मौका बनेगा बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग की स्टॉप लॉस के साथ। वहीं दूसरी ओर अगर नोट कॉइन के अंदर ये जो कैंडल आप पार्टिकुलर अभी देख रहे हो, ये ग्रीन बुलिश क्लोजिंग होती है, तो नोट कॉइन के अंदर भी यहाँ पे एक अच्छी एंट्री का मौका बनेगा। लॉन्ग ट्रेड भी कर सकते हो, बट लॉन्ग ट्रेड करना इसके अंदर इसलिए रिस्की रहता है because बहुत बड़े मोमेंटम हमें देखने को मिलते हैं, मैनिपुलेशन भी होती है, तो स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। That's why इसके अंदर स्पॉट बाइंग ही ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहता है। बट पार्टिकुलरली इस वाली कैंडल का वेट कर लो, जैसी बनेगी मैं आपको अपने टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा, वहाँ पे मैं आपको क्लियर बता दूंगा कि भाई कैंडल क्लोजिंग हो चुकी है, उसके बाद आप अपने हिसाब से ट्रेड लेने जा सकते हो। सो मेक श्योर आप टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन होना चाहिए। टेलीग्राम का लिंक जैसे कि मैंने आपको बताया आपको मेरे बायो के अंदर ये दिख रहा होगा एंड मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों के अंदर मिल जाएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। और जो भी इन्फॉर्मेशन थी इस वीडियो के अंदर, कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं थी, अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना, अपना रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना मत भूलना। बाकी गुड बाय, टेक केयर।